Welcome to channel SMS share market stalker. So guys इस वीडियो में बात करेंगे Vodafone Idea लिमिटेड को लेके। जैसे ही मार्केट जो है बंद हुई उसके बाद एक बड़ी अनाउंसमेंट हुई पंद्रह हजार करोड़ को लेके। क्या अनाउंसमेंट है गाइस, पूरा डिस्कशन इस वीडियो के तो करेंगे। सो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, तो एक लेटेस्ट अपडेटेड न्यूज मिस कर जाएंगे। तो गाइस अगर बात करें आज की, तो गाइस कंडीशन जो मार्केट की थी वो इवन ना तो प्लस वाली थी ना माइनस वाली थी, करीब करीब जो कि इन बिटवीन चीजें जो कि हो रही थी। And at the end of course जो कि हंड्रेड पॉइंट के आसपास जो है सेंसेक्स प्लस में ही बंद हुआ। बट निफ्टी बैंक की बात करें तो गाइस ऑफ कोर्स यहाँ पर डाउनफॉल काफी बड़ा देखने को मिला था, करीब दो सौ पॉइंट के आसपास। एंड अगर बात करें यहाँ पर आज के हाई की Vodafone Idea की, तो साढ़े तेरह रुपये इसका आज का हाई है। लो की बात करें तेरह रुपये दस पैसे इसका आज का लो है। तो गाइस यहाँ पर ज्यादा फ्लक्चुएशन देखने को नहीं मिला, करीब चालीस पैसे के आसपास का ही फ्लक्चुएशन देखने को मिला था। बावनी हाई की बात करें अठारह रुपये चालीस पैसे इसका बावनी हाई है। लो की बात करें तो यहाँ पर जो लो है छह रुपये पचपन पैसे इसका जो कि बावन वीक लो है। करीब इस वैल्यू के आसपास ही मैंने आपको रिकमेंड किया था Vodafone Idea को लेने का। एंड ऑफ कोर्स जब इसकी वैल्यू करीब चार रुपए के आसपास गई थी उस टाइम पर भी मैंने बोला था। ऑफ कोर्स इसी चैनल पे आप देख सकते हैं, वो सारी वीडियो आपको मिल जाएंगे। मैक्सिमम की बात करें तो मैक्सिमम जो कि करीब यहाँ पर जो कि सवा सौ रुपए के आसपास का शेयर हुआ करता था दो हज़ार पंद्रह में। उसके बाद डाउनफॉल पे डाउनफॉल जाते जाते ये काफी नीचे आ गया। एंड अभी एट प्रेजेंट अगर इसके एनालिसिस की बात करें तो जो आज वॉल्यूम ट्रेड हुआ है वो करीब अस्सी अस्सी इक्यासी करोड़ के आसपास का वॉल्यूम ट्रेड हुआ है। एनएससी पे बीएससी की बात करें तो यहाँ पर भी साढ़े सोलह करोड़ के आसपास का वॉल्यूम ट्रेड हुआ है। टोटल एनालिसिस की बात करें पांच स्ट्रेंथ है, छह वीकनेस है, दो अपॉर्चुनिटीज है, एक थ्रेट है। फेस वैल्यू जो है वो दस रुपए इसकी मार्केट में मौजूद है। इसके अलावा अगर बात करें यहाँ पर एनालिस्ट सेंटीमेंट की, तो गाइज यहाँ पर जो कि रेटिंग दी गई है six percent out perform, thirty one percent hold, twenty five percent under perform, thirty eight percent जो है सेल का यहाँ पर जो कि एनालिस्ट रेटिंग है, जो कि सिक्सटीन एनालिस्ट ने ये जो रेटिंग किया है उसके बेसिस पे ये एट प्रेजेंट सिचुएशन है। इसके अलावा अगर बात करें यहाँ पर इवन इसके फॉर्म सेंटीमेंट यानी कि कम्युनिटी सेंटीमेंट की बात करें तो अट्ठासी परसेंट बाय का, एट परसेंट सेल, फोर परसेंट होल्ड करने का सेंटीमेंट यहाँ पर नजर आ रहा है। इसके अलावा अगर टारगेट की बात करें तो मोतीलाल ओसवाल ने इसको टारगेट किया है साढ़े चौदह रुपए के आसपास जो है इसको टारगेट किया है। एंड इसके अलावा अभी एट प्रेजेंट अगर डील की बात करें तो यहाँ पर जो बल्क डील हुई है छब्बीस अप्रैल को यहाँ पर सेम डे बाइंग और सेलिंग की गई है। एंड इसके अलावा जो एक और इवन जो कि सेलिंग और बाइंग हुई है 26 अप्रैल को एंड उससे पहले एक और यहाँ पर जो कि सेलिंग हुई है सॉरी और इससे पहले जो है 25 अप्रैल को एक परचेज किया गया है, सेम डे treading है ये एंड यहाँ पर सेलिंग ज़्यादा हुई है एंड बाइंग ऑफ कोर्स कम हुई है। तो गाइज यहाँ पर जो इवन सिचुएशन जो है वो काफ़ी हद तक बाइंग सेलिंग वाली ऑफ कोर्स चल रही है, यानी कि सेम डे में भी लोग यहाँ पर जो कि पैसे कमा रहे हैं। क्वार्टरली इसके रिजल्ट की बात करें तो क्वार्टरली रिजल्ट को देखें तो दिसंबर में इसका जो इवन रेवेन्यू है वो हल्का सा डिक्रीज हुआ है। एंड अगर बात करें यहाँ पर नेट प्रॉफिट की तो कंपनी का लॉस जो है वो कम हुआ है दिसंबर क्वार्टर में। ईपीएस की बात करें तो यहाँ पर भी सिचुएशन काफी खराब है। एंड शेयर होल्डिंग की बात करें, प्रमोटर की होल्डिंग डिक्रीज हुई है मार्च में। एफआईआई की बात करें तो होल्डिंग को यहाँ पर भी डिक्रीज किया गया है। अगर बात करें डीआईआई की तो होल्डिंग को यहाँ पर भी डिक्रीज किया गया है। पब्लिक की बात करें, पब्लिक होल्डिंग में इंक्रीमेंट देखने को मिला है। अदर्स की बात करें तो अदर्स की होल्डिंग यहाँ पर जीरो है। एंड म्यूचुअल फंड की होल्डिंग डिक्रीज हुई है, एफआईआई की होल्डिंग भी डिक्रीज हुई है। एंड इसके अलावा इसकी पीर्स कंपनियों की बात करें तो Bharti Airtel, Tata tele services, MTNL, Reliance communication इसकी पीर्स कंपनियां मार्केट में मौजूद हैं। एंड इसके अलावा अगर बात करें इसकी टोटल इक्विटी की तो गाइज यहाँ पर टोटल इक्विटी को देखें तो काफी बड़ी इक्विटी यहाँ पर मार्केट में मौजूद है। छियासठ सौ अड़तालीस करोड़ की इक्विटी जो है मार्केट में मौजूद है, जिसमें से चौबीस चौबीस सौ इक्यावन करोड़ से भी ज्यादा जो है वो प्रमोटर प्रमोटर ग्रुप के पास है। करीब बयालीस बयालीस सौ करोड़ के आसपास जो है वो पब्लिक के पास मौजूद है मार्केट में। तो गाइज ये अभी एट प्रेजेंट जो कि इक्विटी का लेखा जोखा मौजूद है। इसके अलावा ब्रेकिंग न्यूज की बात करें तो एक अनाउंसमेंट ये हुई थी, 30 अप्रैल को ये लेटर दिया गया था, कुछ सीजीएसटी को लेके, जीएसटी को लेके काफी कुछ चीजें चल रही थी। एंड इसके अलावा जो कि नेक्स्ट जो है इसी को लेके 1 मई को एक और लेटर दिया गया था जिसमें एक ऑर्डर रिसीव हुआ था जीएसटी को लेके ही। तो गाइज वो सारे ऑफ कोर्स यहाँ पर जो कि इसकी, इसका जो डिमांड है वो पेनल्टी के साथ अगर बोले एक जो पेनल्टी है एक लाख बात सॉरी एक लाख बहत्तर हजार आठ सौ अट्ठानवे इसकी पेनल्टी है। एंड इसके अलावा जो अगर बात करें इसकी जो कि इवन नेक्स्ट पेनल्टी की बात करें तो यहाँ पर भी एक बड़ी पेनल्टी है तीस लाख तिरासी हजार छह सौ पंद्रह रुपए। एंड इसके अलावा अगर देखें तो यहाँ पर एक और पेनल्टी है जो कि काफी बड़ी पेनल्टी है, करीब नौ करोड़ इकतालीस लाख पचपन हजार सात सौ छियानवे। तो गाइज ये काफी सारी पेनल्टी लगी हुई है जस्ट बिकॉज ऑफ की जीएसटी को लेके यहाँ पर कुछ इश्यू हुआ था जो कि इंटरेस्ट और डिमांड को लेके एंड जो कि फुलफिल नहीं हो पाया था, उसके अगेंस्ट में काफी कुछ चीजें चल भी रही हैं। एंड इन सब चीजों को लेके जो है यहाँ पर प्रेशर भी बना था, क्योंकि यहाँ पर ये पैंतीस लाख के आसपास ये पेनल्टी है।
इसके अलावा जो है 10 लाख के आसपास है, ऊपर भी करोड़ों में जो कि पेनल्टी आ चुकी है। एंड नेक्स्ट पेनल्टी की बात करें 34 लाख रुपए ये वाली पेनल्टी है। तो गाइज़ यहाँ पर पेनल्टी काफी ज्यादा लगी हुई है, करीब चार साढ़े चार करोड़ के आसपास की ये पेनल्टी यहाँ पर जो कि मौजूद है। तो गाइज़ काफी कुछ इन ये जो कि एक लेटर दिया है, करीब 10 पेज का ये लेटर है, इसमें जो कि पेनल्टी जितनी लगी है वो उसका लेखा जोखा यहाँ पर जो कि मौजूद है। एंड अगर बात करें इसकी ब्रेकिंग न्यूज की, तो सबसे पहले अगर बात करें यहाँ पर जो कि एक फंड रेज कर रही है कंपनी जो है लोन ले रही है, Vodafone Idea in talks to avail loans worth USD 1.8 billion says report. तो गाइज यहाँ पर काफी बड़ा लोन लिया जा रहा है। एंड अगर बात करें Indian telecom carrier Vodafone Idea in talks is in talks with lenders to avail loans worth 150 billion rupees, one USD 1.8 billion over the next uh, 2 years, Bloomberg News reported on Thursday, citing people familiar with the matter. तो गाइज ये काफी बड़ा लोन है 15,000 करोड़ का। तो गाइज ऑफ कोर्स यहाँ पर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना बड़ा लोन लिया जा रहा है एंड ऑफ कोर्स ये कहाँ पर यूज होगा, ये सबसे बड़ा मैटर है। इसके अलावा नेक्स्ट न्यूज की बात करें तो Vodafone Idea sell shares likely to join MSCI Global Standard Index in August Rizig says Nuvama. तो गाइज यहाँ पर जो कि एक्सपेक्टेशन है कि एमएससीआई ग्लोबल स्टैंडर्ड इंडेक्स को ज्वाइन करेगी Vodafone Idea और शेल। तो गाइज ये दो कंपनियां हैं जो कि यहाँ पर जो कि even MSCI global standard index को ज्वाइन करेंगी इन अगस्त। तो गाइज ये भी एक ब्रेकिंग न्यूज है। अब देखना बाकी ये है कि Vodafone Idea जो है अब ये 15,000 करोड़ जो इवन जो वैल्यू का लोन ले रही है, इसको कैसे कहाँ पर यूज होगा, ये काफी बड़ा मैटर है। एंड इसके अलावा अगर बात करें इवन टेलीकॉम सेक्टर को लेके, तो गाइज एक मैंने ऑफ कोर्स एक न्यूज देखी थी लाइक कि इलेक्शन के बाद जो है टेलीकॉम के रेट भी बढ़ने के चांसेस हैं। तो गाइज वो भी एक एड ऑन बेनिफिट जो है Vodafone Idea को होने वाला है, क्योंकि ऑफ कोर्स जो, जो अभी जिस, जिस इवन सर्विस के 100 रुपए लेता है तो गाइज वहां पर 115 रुपए लेगा। तो ऑफ कोर्स यहाँ पर जो कि 15 रुपए जो है वो एक एड ऑन जो कि प्रॉफिट मार्जिन इसकी मुट्ठी में होगा। तो गाइज ये भी काफी दिलचस्प अनाउंसमेंट होगी जैसे ही वो जो कि रेट बढ़ेंगे। एंड ऑफ कोर्स जो कि इसका लॉस है वो भी धीरे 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 चीजें जो है स्ट्रीमलाइन होंगी एंड ऑफ कोर्स कम होने के चांसेस भी होंगे। तो गाइज ये एक एड ऑन बेनिफिट है। एंड इसके अलावा अभी एट प्रेजेंट जो है इसका अगर बोर्ड मीटिंग की बात करें तो गाइज़ यहाँ पर अभी इवन रिजल्ट जो है आया नहीं है, उसकी डेट नहीं आई है, वो भी काफ़ी बड़ा मुद्दा है, क्योंकि रिजल्ट जो है उसके ऊपर हर किसी का अभी एट प्रेजेंट फोकस है। तो गाइज़ अगर अब बात करें अभी एट प्रेजेंट शेयर को खरीदना चाहिए या नहीं, तो मेरे हिसाब से गाइज़ यहाँ पर जो अगर मार्केट की कंडीशन की बात करें तो टोटली पीक पे है, तो हो सकता है कि मार्केट कुछ टाइम के बाद गिरने के चांसेस यहाँ पर जो कि लग रहे हैं, जिस तरीके का जो बबल बना हुआ है उसमें अगर यहाँ पर Vodafone Idea दस रुपये से नीचे आता है तो मेरे हिसाब से कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि कंपटीशन ऑफ कोर्स यहाँ पर बने रहना ज़रूरी है, अदरवाइज किसी भी एक, एक कंपनी की मोनोपोली हो जाएगी, जिसकी वजह से एक तीसरा कंपटीशन जो है Vodafone Idea मेरे हिसाब से बने रहना चाहिए, जिस तरीके की जो मार्केट की डिमांड है उसको देखते हुए। तो मेरे हिसाब से सर्वाइवल के लिए एक ऑफ कोर्स एक ऑप्शन जो कि Vodafone Idea मार्केट में मौजूद है एंड ऑफ कोर्स यहाँ पर जो कि आगे चलने के काफ़ी चांसेस हैं एंड मेरे हिसाब से दस रुपये से नीचे जो है आप इसको बाय कर सकते हैं। So thanks lot for watching the video, please take care, please like, comment, share and subscribe. Thank you, take care.